हेलो दोस्तों मैं सोरा मलिक आपसे भी का टोपिक स्टेड़ में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज रीजिनिंग की वीडियो में हम देखने वाले हैं आज रीजिनिंग के कुछ और एक्सपेक्टिड कोईशन जो कि आपके एक्जाम के पॉइंट आप इसे बहुत इंपोटेंट रहने वाले हैं चाहिए आपका एक्जाम गुरूप D का हो, आर्पी अप का हो, हर्यान SSC का हो, बिहार पुलिस का हो, कोई भी एक्जाम आप देने जा रहे हैं तो सभी के लिए इंपोटेंट रहने वाले हैं तो प्लीज वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा, इससे पहले भी बहुत सारी वीडियो में अप्लोड कर चुका हूँ उनके लिंक नीचे डिस्क्रेप्शन बॉक्स में है, उनको भी आप देख सकते हैं और जो दोस्त अब सक चैनल साथ में नहीं जुड़ है, तो नीचे रेड़ का लगा बटन दबा करके बैल ऐकन को जरूर रोन कर लेजगा, ताकि आपके पास लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहे कर देख का मान बताईए, इस टाइप के कोस्षण आपके एकजाम में देखने को मिलते हैं इनको करते कैसे, बस यहां पर दियान रखने आपको बोर्ड़ मासक का रोल, वह मैं आपको बता दूँ अभी ठीक है यह वाली आपको equation दी गई है इसमें सारे sign change करना है अगर यहाँ पर बोला गया plus को divide तो जहाँ पर plus होगा वहाँ पर divide कर दीजिए divide को minus जहाँ पर divide है तो उसको minus में बदल दीजिए minus को multiply जहाँ पर minus है वहाँ पर multiply और multiply को plus तो जहाँ पर multiply है वहाँ पर plus यह हमने सारे sign change कर लिए तो इसको solve करते हैं यहाँ पर देखिए दीगे वेंजिक का आपकी जो equation थी यह थी हमने इसमें सारे sign change कर लिए है ठीक है यह वाले sign यहाँ पर बन चुके है तो इसमें board mask का आपको rule apply करना है board mask का कहता है सबसे पहले और ब्रेकिट आप यहाँ पर कहीं नहीं है ठीक है फिर बोलता है कि of वाली multiply तो of वाली multiply आपने देखा होगा कि 4 of 3 इस तरीके से लिखा होता है तो इसका multiply होता है तो यहाँ पर ओ भी कहीं नहीं है फिर तीसे नमबर बोलता है divide तो divide यहाँ पर किसमे है देखी इन दोनों का भी divide करेंगे तो सबसे पहले हमें divide करना है तो 4 दुनी 8 यहाँ पर 2 हम लिख लेंगे 2 माइनस 3 प्लस 5 इंटू 9 यह हमने इस तरीके से लिख लिए ठीक है यह हमने इतने सोल को लिए उसके बाद क्या बोला जाता है multiply divide के बाद multiply तो multiply यहाँ पर किस-किस में 5 और 9 में तो 5 और 9 की multiply करेंगे तो यहाँ आपका 45 आजाएगा तो यहाँ पर हमारा multiply भी हो चुका है ठीक है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 माइनस 3 प्लस 45 इसके बाद क्या बोलता है add अब add आपको करना है और final में आपको minus करना है subtract करना है तो 3 प्लस 45 कितना हो 47 final में minus करना है तो आपका कितना हो जाएगा minus 3 तो यह आपका हो जाएगा कितना 44 ठीक है बई ठीक है यहाँ पर confuse तो नहीं होए न कुछ भी पहले कर देते हैं यह multiply पहले कर लेंगे कभी-कभी तो answer से ही आजाते है बट कभी-कभी गलत आजाते है तो board mask का rule को जहार में रखते होई एक-एक step को चलेंगे तो कभी भी गलत answer नहीं आएगा ठीक है आशे करता होगी समझ में आगे होगा next question पर चलते है एक next question देखते है इसमें दिया गया नीचे एक आकरती सरंखला दी गई है जिसमें एक आकरती लूप्त है चार दिये के विकल्पों में से उस विकल्प का चैन किजिए जो सरंखला को पूरा करे देखें आकरती वाले भी question भूट सारे पूछे जा रहे हैं आपके group D के exam में और अलग-अलग सभी exam में पूछ ले जाते हैं तो करना कैसे होता है यह तो वैसे भी बहुत simple सा question है बस एक आपको idea मिल जाएगा कि आकरती के जो questions होते हैं उनको करना कैसे होता है देखें यहाँ पर आपको उत्तर पर नहीं जाना होते हैं सबसे पहले सबसे पहले आपको देखना होता है कि person में ही किस तरीके सा करती है चल रही है यहाँ पर अगर देखो आप 2, 3, 4, 5 5 है अगले में 4 है अगले में 3 है इसमें 2 है तो obviously बात है यहाँ पर 1 आएगा ठीक है यहाँ पर 1 पॉइंट है यहाँ पर 2 है यहाँ पर 3 है यहाँ पर 4 है यहाँ एक गोला होगा उसमें 5 पॉइंट होगे तो देख लिजे कौन सा है देखें इसमे 5 है पर इसमें 3 है यह भी नहीं होगा यह भी नहीं होगा तो आपका C right answer हो जाएगा तो इस टाइप के बहुत ही सिंपल से questions आप कर लेंगे हर एक questions सिंपल ही होता है जितने भी आकरती वाले होते है बस उनको करने का तरीका क्या है आपका वो depend करता है ठीक है चलिए फिर next question पर चलते है यहाँ पर एक कथन निसकर्स का बहुत ही अलग सा question में आपको कराने वाला हूँ क्योंकि इस टाइप का question मैंने देखा था तो मैंने सोचा कि आपको करा जाए कथन निसकर्स का यह question है कथन यहाँ पर दिया गया कुछ चपरासी निर्दन होते हैं एक्स निर्दन है ठीक है तो यहाँ पर क्या बोलगा निसकर्स में अब देखते है यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक्स चपरासी है तो यह कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि कुछ चपरासी निर्दन है और X निर्दन है, यहां पर X को यह तो नहीं बताया गया न, कि चपरासी है, अगर यहां पर बोला जाता है, कि कुछ चपरासी के जंगे, सब चपरासी निर्दन है, और X निर्दन है, तो हम बोल सकते थे, कि यहां पर X चपरासी है, बट यहां पर बोला गया कुछ, तो कोईशन्स आपको देखने को मिलते हैं ठीक है यहाँ पर है नय तो निसकर्स वन और नहीं निसकर्स है कि नहीं था तो ओप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा आसे करता हूं कि अगर आपको इस टाइप की कोईशन्स मिलते हैं तो आप इसली कर लेंगे थोड़ा सा एक एक प की कोईशन्स भी आते हैं इसको देख लेते हैं आपका निमलिकित में से कौन सा सब्द दिये गए सब्द के अक्सरों से नहीं बनाया जा सकता तो यहाँ पर जो लिखा है एफिशेंट तो इसमें से देखना है कि A, B, C, D option कौन सा नहीं बनाया जा सकता मैंने आपको कल भी क कौन सा option नहीं बनाया जा सकता कौन सा word नहीं बनाया जा सकता है इस efficient का use करके ठीक है तो यहाँ पर A यह यह वाला word नहीं बनाया जा सकता तो A right answer हो जाएगा अब इन चारों को आपको चेक करने की ज़रत भी नहीं है करके देख लीजिए चारों इसमें से सोरी है तीनों यह इसमें E भी है और I भी है N भी है और T भी है तो यह बन जाएगा इसी तरीक से इन दोनों को चेक करके देख यह भी बन जाएगे ठीक है चलिए next question पर चलते है next आपका question है when diagram से जो की यह question भी important है क्योंकि इस type के questions आपको हर एक shift में हर एक exam में देखने को मिलते है एक question तो ज तो यहां पर माल ढूने के लिए तीनों चीज रिलेट करती है यहां पर क्या है यह वाला condition नहीं हो सकता है क्योंकि यहां पर कुछ इस थरीकी condition सो की यह कि कुछ ट्रक बैल गाड़ी और कुछ बैल गाड़ी ट्रक हो सकते हैं बट यह दोनों के दोनों माल ढूने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, तो ये वाली condition गलत हो गई, ये वाली भी थे कि यहाँ पर जब भी ऐसी condition होती है उसमें कुछ वाली condition नहीं होती है, जैसे ये भी कुछ वाली condition कि कुछ ये हो सकता है कुछ ये हो सकता है, फिर ये वाला भी condition क्या सो कर रहा है, हम इस इस seven diagram गो कुछ भी मान के कि शो करेंगे कि कुछ ये हो सकता है इहार पर क्या सो कर रहा है कि ये relate ही नहीं कर रहा है तो ये थीनों के तीनों चीज़ों relate आपसमें कर रहा है बट यहां पे bell, g YOU truck दोनों अलग-अलग चीज़ तो तो बैल गाड़ी और ट्रक है तो दोनों अलग अलग चीज़े बट दोनों के दोनों माल डुलाई के लिए हम यूज कर सकते हैं तो option D यहां पर right answer हो जाएगा तो इस type की questions को आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं option को देखते हुए ठीक है इन options को discard करिए और आपका obviously सीधा सीध स्रंखला को पूरा करेगा तो इसको करने के कहीं तरीक है बट सबसे आसन तरीका मैं भी आपको यहां पर बताने जा रहा हूँ इसको क्या करना होता है जब भी इस type की series आपको दी होती है देखिए बहुत ही जादे confused हो जाते हैं बच्चे आपर क्योंकि वो direct रख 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 12 में chance होता है या तो 4-4 के 3 पेर बनेंगे 4-3 या 3-3 के 4 पेर बनेंगे 3-3 चुक 12 या 4-3 बारा या तो आप 4-4 के पेर तोड़के देखिए यहां पर एक दो 3-4 बट यहां पर चीज और मैं आपको बता दू 12 में 4-4 के पेर नहीं बन सकते क्योंकि कम पेर बनेंगे 3-3 के बना के देखिए अगर वो नहीं सैट बैठते हैं फिर उसके बाद 4-4 के पेर बना के देखिए गा तो मैंने 3-3 के पेर बनाए यहां पर यह रखा फिर एक 3-3 के बन गया एक 3-3 के बन गया ठीक है तीन-3 के पेर बन गया अब यहां पर मैं ट्राई करके देखता हूं कि क्य बन रहा है देखिए यहां पर C A लिखा है ठीक है A B लिखा है B C लिखा है तो कुछ सिरीज सी बैटने रही है बट अगर मैं यहां पर देखो B और A रखे तो B C A फिर यहां पर next B C A नहीं बैट रहा है बट फिर मैं एक बार ट्राई करके देखा B C यानि कि यहां पर रख जामने B तो B C A C A B और यहां पर A B C तो इस तरीके कोई सीरीज बैटरी है देखे अच्छा लेवल का कोशन यह बन चुका है यहां पर B C A C A B फिर A B C इस तरीके से बनना है फिर दुबारे से आपका B C A तो यहां पर A आ गया ठीक है यहां पर आपका C आ गया यहां पर आपका B आ गया यहां पर B और A आ गया तो इस तरीके की सीरीज बनेगी तो आप देख लीजे यहां पर B A B तो कौन सा बनना है B से यह नहीं है B A B और यहां पर C A और C यानि के option B आपका right answer हो जाएगा ठीक है सबसे पहले count करिए फिर pair बनाईए pair बनाने के बाद में check करके देखिए कि कौन सा यहाँ पे आप suitable लगते हैं आपको answer ठीक है तो आशे करता हूँ कि आपको यह समझ में आया होगा next question पे चलते हैं यहाँ पे next है आपका निमलिकित सरंगला की अगली संख्या ज्याद कीजे तो try करिए एक बार बहुत ही अच्छा कोशन है आसे करतों कि आप सभी कर लेंगे इस कोशन को और answer comment box में type कर दीजेगा यहाँ पे दिया गया है 8,28,116,584 next आपको बताना है तो यहाँ पे देखे किस तरीकी से चल रहा है 8 की गुणा 3 में की गई 8,24,plus 4 तो 28 ठीक है 28 की 3 में की जाएगी तो कितना हैगा 112,plus 4 तो 116 116 की multiply 3 में की जाएगी तो 580,584 तो 584 अब 584 की multiply आप 3 में करेंगे 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा 3500 यानि की आपका option right कौन सो हो जाएगा option D is the right answer ठीक है तो आज से करता हूँ कि आपको समझ में आगा कोई hard question नहीं था बिल्कुल simple था आज से करता हूँ कि आपको समझ में आगा होगा और सभी में अलग-अलग type की questions करा चुका हूँ तो अभी तक अगर आप सारी वीडियो देखते तो अभी तक तो आपके कम से कम मैं बता रहा हूँ कि 100.500 series तो आपकी अलग-अलग type की त्यार हो चुकी होती ठीक है और 100.800 series जिसकी अलग-अलग type की याद हो जाएगी तो थोड़ा सा उसका mind भी जादा सार्फ हो जाएगा catch करने लगेगा point को और वो questions easily कर लेगा ठीक है तो वीडियो उसको देखते रहा करे अभी भी बहुत सारा time है आपके पास जितने भी वीडियो के link नीचे दिये है उन सभी को try करके देख लीजे reasoning की भी वीडियो है आपकी math की भी है online test भी है बस आपको पढ़ने की ज़रत है ठीक है चलिए next question पे चलते है देखे एक question है आपका coding decoding से यहाँ पे दिया गया यदि किसी निच्चित भासा में famous को यहाँ पे jwplq है तो miracle को का code क्या होगा याण की coding क्या होगी तो यहाँ पे आपको बताना है सबसे पहले आपको famous के लिए देखना पड़ेगा कि famous किस तरीकी से code किया गया है jwplq में किस तरीकी से code किया गया उसी तरीकी से आप find out कर सकते है miracle को तो यहाँ पे मैं आपको समझाने की थोड़ी सी कोशिस करूँगा यहाँ पे जिस परकार यहाँ पे famous को jwplq में लिखा गया है तो यहाँ पे सभी सबसे पहले आपको तो सभी alphabet के number सियाद होने चाहिए अगर number सियाद है तो easily आप कर लेंगे इसमें क्या सिरी चल लिए जैसे famous है famous में आपका F6 number पे आते है A पहले number पे आते है M13 पे आते है O15 पे आते है U21 पे आते है S19 पे आते है इन सभी में सबसे पहले आपका plus 4 चल रहा है बहुत ही important है तो इसलिए बोलता हूं कि हर एक type में अलग-अलग series होती है हर एक video में अलग-अलग series होती है तो इनको देखते राकरे coding decoding का मतलब best question है इस type का question अगर आपका exam में आते तो बहुत मतलब help करेगा आपको सोचने में तो यहां पर देखे 4 प्लस करेंगे F6 पर आता है तो 6 में 4 प्लस करेंगे 10 और 10 पर आपका J आता है इसी तरीके साप सारे के सारे कर सकते हैं आपको series पता चल गई तो इसी तरीके साप miracle को यहां पर लिख सकते हैं तो miracle में आपका क्या होता है सबसे पहले M 13 पर I 9 पर R आपका 18 पर A 1 पर C आपका 3 पर L आपका 12 पर E आपका 5 में सबसे पहले सभी में प्लस 4 कर देंगे M में प्लस 4 करेंगे तो Q आ जाएगा फिर next वाले वर्ड में आप minus 4 करेंगे तो 9 में से 4 माइनस करेंगे तो 5 आजएगा 5 पे आपका E आता है फिर प्लस 3 करेंगे तो प्लस 3 करेंगे तो U आपका 21 पर आएगा फिर माइनस आपका 3 करेंगे तो आपका X आजएगा जो कि आपका X 24 पर आता है फिर यहापे Plus 2 करेंगे तो E आजएगा फिर Minus 2 करेंगे तो आपका 10 आजएगा ठीक है फिर उसके बाद आपका यहांपे Plus देखे अब इस चीज को भी मैं समझाँगा आपको Plus 1 करेंगे तो यहांपे F आजएगा यहांपे हमारा क्या था कि माइनस टू तक ही सिमित था बट यह फैमस में कितने वर्ड यूज होते हैं 2, 4, 6 होते हैं अब यहां पे जो मिरिकल है इसमें आपका 7 वर्ड यूज हो गए तो 7 वर्ड का मतलब है तो बहुत ही अच्छा कोशन था दोस्तों लास्ट कोशन आज की वीडियो को इसमें दिया गया निमिलिकित सरंकला में विलूप संख्या बताईए तो 3, 10, 29 और यहां पे आपको बताना है क्या एगा और next आपका 127 लिखा है चार ओप्शन आपके सामने है लास्ट कोशन यह है तो एक बार इसको ट्राइ करिए और इसका राइट आंसर कमेंड बोक्स में बताईए वीडियो को रोग करके मैं आपको बता देता हूं कैसे करना है आपने ट्राइ कर लेगा वीडियो को रोग करके यहां पे लिखा है 3, 10, 29, 66 यानि कि 66 तो आपका राइट आंसर ही तो यहां पे 7, 9 तो इसका मतलब यहां पे कितना चल रहा है यह आपका चल रहा है इनके पीछे भी आपका 12 चल रहा है ठीक है इस टाइप की सिरीज भी बहुत अच्छी होती है यहां पे 7 से 19 बढ़ा 19 में आपका 12 बढ़ रहा है और फिर 12 से आपका फिर आप यहां पे क्य में प्लस करके क्या करेंगे 6 तो 24, 37 और 24 प्लस करेंगे तो 61, तो इस तरीके से ये series चलती है, मतलब double row series चलती है कि ये तो चली रही है, फिर ये भी चल दी है और इसके नीचे एक और चल दी होती है, जो final आपका पता चल रहा है, कि हापे हर एक संख्या में प्लस 6, प्लस 6 चल रहा है ठीक है, तो इस टाइप के questions आप easily कर लेंगे, यहापे right answer इसमें आपको उपते चली चुका है, 66 हो जाएगा और आपने इसको try किया होगा, आसा करता हूँ कि आपने इसका right answer भी comment box में कर दिया होगा, इसकी करता हूँ कि आपको इस चीज़े सारी समझ में आई होगी, आपने वीडियो को लाइक शेयर कर दियोगा, अगर नहीं किया तो कर दीजिएगा, वीडियो को देखने बहुत बहुत थिने वाद, आपका दिन सूपो